So friends, this is Gaurav here. आज मैं अपने फेवरेट टॉपिक के साथ आया हूँ, बिलीफ सिस्टम, एक कहानी सुनाता हूँ मैं आपको, जो महावत होते हैं, महावत वो क्या करते हैं, जब हाथी का बच्चा पैदा होता है, तो उसको वो एक रस्षी, बड़ी मजबूत रस्षी के साथ बान देते हैं, उस मजबूत रस्षी को पेड़ से बानते हैं, हाथी का बच्चा बड़े जोर लगाता है, उठा पटक करता है, बटो रस्षी तूट नहीं सकती, हाथी के बच्चा धीरे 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 उस effort को कम कर देता है और एक दिना आता जब वो उसके साथ okay हो जाता कि यह रस्य अप नहीं तूटेगी मैं आजाद नहीं हुआ जब हाथी बड़ा हो जाता है उसके अंदर बहुत ही ताकत आ जाती है लेकिन वो बड़ा उसी belief system के साथ होता है कि यह रस्य मैं अब कभी नहीं तोड़ता हूँ लेकिन बाद में महवत क्या करता है बड़ी ही पतली रस्य से उस हाथी के पैर को बानता है जिसको वो चाहे तो एक छटके में तोड़ सकता है लेकिन उसका जो belief system कहता है कि यह वही रस्य है अब मैं इसको नहीं तोड़ता हूँ और वो ट्राई भी नहीं करता है उसके दिल और धिमाग में यह बात बैठी हुई है कि यह रस्य नहीं तोटेगी मैं कभी free नहीं हो सकता आपको यह मुझे नहीं लगता कि हम भी उसी belief system के साथ बड़े हुए है वही रस्य वही पतली रस्य अब हमारे पैरों में बंदी पड़ी है जो पहले कभी हमारे जानने वालों ने जाने अंजाने में हमारे पैर में डाल दी थी मैं आपसे यह request करूँगा कि आप उस रस्य को तोड़िये अब आप इतने बड़े हाती हो चुके हो कि एक हलका सा पैर जोर से पटकोगे तो वह रस्य तूट जाएगी बस आपको वह एक पहला step लेने की ज़रुत है आप बहुत कुछ कर सकते हैं अब वह step लीजिये तो फिर देखिए आप अपने अंदर जाग के देखिए कितने चोटे चोटे beliefs आपके अंदर खुसे में आप सुबह नहीं उठ सकते रात को जल्दी नहीं सो सकते शोचल मीडिया नहीं छोड़ सकते आप कर सकते हैं बस एक step उठाइए सब कुछ हो सकता है